तो दोस्तों, क्या आप भी gb whatsapp यूज़ करते हैं या यूज़ करना चाहते हैं? क्या आपको पता है gb whatsapp में आप अपनी कॉन्वर्सेशन को लॉक कर सकते हैं बाय पासवर्ड? जब तक उस पासवर्ड को एंटर नहीं किया जाएगा तब तक वो कॉन्वर्सेशन ओपन नहीं होगी। इसके साथ साथ अगर आप चाहें तो gb whatsapp पे अवेलेबल चैट्स को आप हाइड भी कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अपनी लास्ट सीन को फ्रीज कर सकते हैं। ब्लू टिक्स आफ्टर रिप्लाई, यानी कोई भी आपको मैसेज सेंड करता है आप उस मैसेज को देख भी लेंगे, सामने वाले को पता नहीं चलेगा। इसके अलावा अगर आपने किसी का स्टेटस व्यू कर लिया है तो भी सामने वाले को ये पता नहीं चलेगा कि आपने उसके स्टेटस को देख लिया है। ऐसे और भी बहुत सारी मज़ेदार प्राइवेसीज अवेलेबल हैं gb whatsapp पे। अगर आपको नहीं पता तो ये वीडियो ज़रूर देखिए। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एग्जैक्टली gb whatsapp में कौन-कौन सी एडवांस प्राइवेसीज अवेलेबल है जिनका हम इस्तेमाल करते हुए अपने व्हाट्सएप एक्सपीरियंस को और भी अच्छा बना सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं और आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो यार। आपको इस चैनल पे इस तरीके का जेन्युइन कंटेंट मिलता रहा है और हमेशा मिलता रहेगा। तो चलो करते हैं अपना वीडियो स्टार्ट। तो gb whatsapp की जब हम प्राइवेसीज़ की बात करते हैं तो स्टेप बाय स्टेप पहले हम प्राइवेसीज़ देखने से ये चेक कर लेते हैं ज़रूर कि ये कौन सा वर्जन है एग्जैक्टली। तो वर्जन चेक करने के लिए आपको ऊपर यहाँ gb सेटिंग्स पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे जाना है अबाउट पे। अबाउट पे आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है वर्जन 12.20, यानी जो gb whatsapp version मैं यूज़ कर रहा हूँ ये है 12.20। अब अगर हम इसकी प्राइवेसीज़ की बात करें कि अगर आप ये वर्जन यूज़ करते हैं तो आपको क्या एडवांस प्राइवेसी मिलेगी। किसी भी चैट पे लॉन्ग प्रेस करें, ऊपर थ्री डॉट्स आपको देखने को मिलते हैं जिस पे आप क्लिक करते हुए देखेंगे यहाँ पे आपको हाइड चैट का ऑप्शन देखने को मिलता है। आप चैट्स को हाइड कर सकते हैं। तो ये सबसे पहली प्राइवेसी आपके पास अवेलेबल है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप किसी भी चैट को ओपन करते हैं तो आप देख सकते हैं ओपन करने के बाद आपसे यहाँ से एक पासवर्ड मांग रहा है। यहाँ पर अगर मैं थ्री डॉट्स पे क्लिक करता हूँ तो क्लिक करने के बाद आप देखेंगे ऑप्शंस की बहुत सारी एक लंबी सी लिस्ट है, लेकिन यहीं के बीच में आपको अनलॉक कन्वर्सेशन मेरे में क्यों दिख रहा है, क्योंकि मैंने पहले से लॉक किया हुआ था। तो यहाँ से अब मैं जैसे अपना पैटर्न फॉलो करूँगा, अब दोबारा मैं जब भी इसको एंटर करूँगा तो यहाँ पर देखेंगे आपसे पासवर्ड नहीं मांग रहा है। लेकिन अगर यहीं पे क्लिक करते हुए आप लॉक कन्वर्सेशन पे जाते हुए पैटर्न करते हैं, यहाँ से अपने मन मुताबिक कोई भी चूज़ कर लेते हैं। मान लीजिए मैं दोबारा से अप्लाई कर देता हूँ तो यहाँ से ये लॉक हो गया कन्वर्सेशन। अब दोबारा जब भी ओपन किया जाएगा तो ओपन करते समय पहले हिसाब से ये पूछेगा। तो दूसरी यहाँ पे कूल सी सेटिंग अवेलेबल है जो आप यूज़ कर सकते हैं gb whatsapp के इस वर्जन।
इसके अलावा अगर हम अगली सेटिंग की बात करें तो ऊपर आप किसी भी चैट के अंदर जाएंगे तो वहाँ ऊपर आप टैग करना है। जैसे ही आप टैग करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे आपको एक प्रकार से एक कई सारे ऑप्शंस का एक बल्क मिलता है। पहला ऑप्शन ही देख लीजिए, कस्टम प्राइवेसी, जिस पे आप क्लिक करेंगे तो किसी एक पर्टिकुलर कॉन्टैक्ट के लिए आप ब्लू टिक्स को हाइड कर सकते हैं, सेकंड टिक को हाइड कर सकते हैं। यानी इनके मैसेज को अगर आप रीड करेंगे तो भी सामने वाले को ब्लू टिक नहीं लग के जाएगा। यहाँ तक कि सामने वाले का मैसेज आपके पास डिलीवर होगा लेकिन उसको सेकंड टिक नहीं दिखाई देगा। तो ऐसे यहाँ पे देखेंगे एंटी डिलीट मैसेज है, एंटी हाई रिव्यू मैसेज स्टेटस भी है, यानी इनका स्टेटस आप देखेंगे तो भी इनको पता नहीं चलेगा कि आपने इनका स्टेटस देख लिया है। तो यहाँ पे ये तो ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा अगर हम और प्राइवेसी की बात करें तो ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक करना है, तो कुछ पहला ऑप्शन ही प्राइवेसी का है, आप चाहें तो क्लिक करते हुए यहाँ पे देख सकते हैं। आपको लास्ट सीन अपना हाइड करना है, कर लीजिए। एंटी जैसे मैंने कहा डिसेबल एंटी डिलीट मैसेजेस। अभी क्या है, एंटी डिलीट मैसेज इनेबल है, कोई आपको मैसेज सेंड करता है तो वो मैसेज आप अगर डिलीट कर भी देता है तो आपके लिए डिलीट नहीं होता। यहाँ पर देखेंगे शो स्टेटस व्यू, आपने किसी का स्टेटस देखा तो सामने वाले को पता नहीं चलता, लेकिन अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो पता चल जाएगा। यहाँ पे show blue ticks on reply, चूँकि मैंने सेट करके रखा हुआ है कि मैं किसी का मैसेज देख लूँ तो सामने वाले को ये पता नहीं चलना चाहिए। तो यहाँ पे कह रहा है आपको इनको उल्टा करना है, तो उल्टा करने का मतलब एग्जैक्टली क्या हुआ, ऊपर आप क्लिक करते हुए GB सेटिंग्स पे जाएंगे तो यहाँ पर आप पहले ही ऑप्शन आपका प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का है, क्लिक करके देख लीजिए। यहाँ पर लास्ट सीन को आप फ्रीज कर सकते हैं, सामने वाले को कभी आपका रियल लास्ट टाइम का पता ही नहीं चलेगा कि कब आप ऑनलाइन थे। आप अभी आप फ्रीज कर देंगे तो हमेशा आपका अभी का दिखाई देता रहेगा जब तक आप इसको डिसेबल नहीं करेंगे। एंटी व्यू वंस है, किसी ने आपको वन टाइम व्यू में सेंड की, वो आपके लिए हम आप बार बार उसको व्यू कर सकते हैं, यहाँ तक कि आप उसको डाउनलोड करके गैलरी में भी सेव कर सकते हैं। नीचे आप देखेंगे यहाँ पे आपको दिखा रहा है डिसेबल फॉरवर्डेड टैग, किसी का भी मैसेज किसी को फॉरवर्ड करें पता नहीं चलेगा सामने वाले को। कौन आपको कॉल कर पाएगा, पांच ऑप्शंस हैं आपके पास जिनको आप चूज़ कर सकते हैं। सभी कॉल कर पाएंगे, सिर्फ आपके कॉन्टैक्ट नंबर्स कॉल कर पाएंगे, आपके कॉन्टैक्ट नंबर्स में से कुछ लोग को छोड़ के बाकी कॉल कर पाएंगे, आप जिनको सेलेक्ट करोगे सिर्फ वही कॉल कर पाएंगे और कोई नहीं कर पाएगा। तो ये यहाँ पे ऑप्शन अवेलेबल है। इसके नीचे आप देखेंगे हाइड व्यू स्टेटस है, आपने किसी का स्टेटस देखा सामने वाले को पता नहीं चलता। यहाँ पर देखेंगे एंटी डिलीट स्टेटस भी अवेलेबल है, एंटी डिलीट मैसेजेस भी अवेलेबल है and show blue ticks after reply भी अवेलेबल है। इसके अलावा अगर आप नीचे जाएंगे तो कॉन्टैक्ट्स के लिए आपको मैंने बताया था, जैसे आपको हाइड करना है ब्लू टिक्स या सेकंड टिक हाइड करना है, माइक्रोफोन हाइड करना है, वो आप यहाँ पे कर पाएंगे। अच्छी सी चीज़ है और अवेलेबल भी है। नीचे आप यहाँ पे ज़रूर देख लीजिए, आपको यहाँ पे व्हाट्सएप लॉक का फीचर मिल जाता है। आप इसको इनेबल करते हैं तो फिंगरप्रिंट पैटर्न या पिन जो भी आप इनेबल कर लेंगे तो जब भी इस पर लॉगिन करने की कोशिश करेगा बंदा तो उससे पहले उसको एंटर करना होगा, तभी वो लॉगिन हो पाएगा। तो ये है यहाँ पे GB whatsapp की प्राइवेसीज़। हालांकि अगर आपको सारे फीचर्स के बारे में जानकारी करना है तो इस पर मैं सेपरेट वीडियो बना के पहले ही अपलोड कर चुका हूँ, नहीं देखा तो जाके देख सकते हैं आप। आज का वीडियो फिलहाल इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन पे हिट कर सकते हैं, ताकि जैसे ही कोई भी नया वीडियो हमारे एंड से अपलोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। आज के लिए इतना ही, बहुत जल्द मिलेंगे, अपना ख्याल रखें, बाय बाय, टेक।